तो यारों आप दिल थाम के बैठ जाओ क्योंकि एक ऐसी होरर थिलर मूवी आई है जो कि हीरोपंटी 2 से भी जादा दरावनी है सच में तो मैं बात कर रहा हूँ एविल डैड राइस की जो कि तुमको डर का एकदम असली एहसास करवाती है तो इसके स्टॉरी की बात कर लेते हैं तो इसके स्टॉरी में एक एली नाम की लेड़ी और उसके तीन बच्चे और उसके एक सिश्टर होती है जो कि उनको बिजट करने आती है और उसके बाद एक दिन आता है एक जवरदस्त भूकम जिसके बाद इनको मिलती है बिल्डिंग के अंदर एक किताब और उसके खुलने के बाद ये मॉमी एली पजेस हो जाती है और इसके बार ये मॉमी एली जब अपने रियल अवतार से इस घिनोने और डराबने अवतार में आती है तो भाई मूवी का पूरा ही सीन उलट पलट कर देती है जिसके बार इसमें भर भर के फुल जंप स्केर मूमेंट्स देखने को मिलते हैं और ये मॉमी अपने आस पास की चीजों का ही इस्तमाल करके जो खौप पैदा करती है भाई वो दमाग फाड़ देता है इसके अलाबा इसका BGM और सिनोमेटोग्राफी इतने कमाल की है कि ये मूवी पूरी तरीके से स्टार्टिंग सही डर का पूरा माहूल क्रीट कर देती है और तुमको स्मूदली उसी जोन के अंदर ले जाती है जहां फुल थिल और होरर के साथ ये खून का नंगा नाच चल रहा होता है क्योंकि इसके अंदर इतना बलड बहा है भाई जितना तो हमारे घर के टेंकों में पानी नहीं होता तो अब इससे में ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा कि इसको रोकनी के लिए कोई बटन है या फिर लाइट जाने के बाद ये खुद ही बंद हो जाती है वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करते जाना मिलते हैं अगली वीडियो में